हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम जिस पोएम को डिस्कस करेंगे वो है Matthew Arnold की Dover Beach. ये एक बहुत ही खूबसूरत पोएम है जो पहली बार 1867 में पब्लिश हुई थी और इसे आर्नल्ड की रिप्रेजेंटेटिव पोएम भी माना जाता है। इसकी वजह यह है कि यह पोएम ज़िंदगी के प्रति आर्नल्ड के नज़रिए को दर्शाती है। Dover Beach एक लिरिक है और इस दुनिया के दर्द को बड़े ही प्यार भरे अंदाज में सामने रखने की आर्नल्ड की हैबिट की वजह से इस पोएम में एलेजियक टोन भी आ गई है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके टाइटल पर ध्यान देते हैं। इसका टाइटल Dover Beach है। बीच एक ऐसी जगह है जो समुद्र के किनारे जो जगह होती है उसे बीच बोलते हैं। और डोवर एक टाउन है इंग्लैंड का जहां पर 1851 में आर्नल्ड अपनी वाइफ के साथ हनीमून के लिए गए थे। तो ये देखिए, आपको यहाँ पर हम एक मैप के माध्यम से दिखाना चाह रहे हैं। ये जो ऊपर इंग्लैंड है, यूनाइटेड किंगडम, और फ्रांस जो है वो नीचे के साइड है। दोनों के बीच में समुद्र है बहुत सकरा, और जहाँ ये लाल रंग का निशान है ये डोवर शहर है। तो यहीं से आप देख सकते हैं कि फ्रांस यहाँ से बहुत करीब है, लगभग 20 मील की दूरी है। तो आइए चलिए, अब इसकी ज्योग्राफी को आप समझ चुके हैं तो पोएम को शुरू करते हैं। The sea is calm tonight, यानी समुद्र जो है वो आज रात शांत है। The tide is full, tide is full का मतलब है ज्वार आया हुआ है, समुद्र में ज्वार भाटा होता है तो टाइड is full मतलब ज्वार है। The moon lies fair, और जो चंद्रमा है वो बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहा है। अपॉन the straight, और वो कहाँ पर है? स्ट्रेट के ऊपर है। स्ट्रेट मतलब समुद्र, तो वो समुद्र के ऊपर है, यानी उसकी जो लाइट है वो समुद्र से रिफ्लेक्ट होकर दिखाई दे रही है, तो यानी बड़ा ही खूबसूरत नज़ारा है। On the French coast the light gleams and is gone, तो जो फ्रेंच कोस्ट है जो यहाँ से लगभग 20 मील दूर ही है, वहाँ पर लाइट जो है चमकती हुई दिखाई दे रही है, एंड is gone, और जो कि अब चली गई है। The cliffs of England stand, तो जब लाइट जो है वो तो जा चुकी है, दूसरी तरफ जो लाइट चमक रही थी चली गई, और अब क्या दिखाई दे रहा है? क्लिफ्स ऑफ इंग्लैंड दिखाई दे रही हैं सामने, ये इनके किनारे पर। ग्लिमरिंग एंड वास्ट, जो चमक रही हैं और बहुत विशाल हैं। Out of the tranquil bay, tranquil मतलब होता है शांत, तो ये जो शांत खाड़ी है इसमें इंग्लैंड की जो क्लिफ हैं वो बहुत ही चमकदार और विशाल दिखाई दे रही हैं।
कम टू the window तो देखिए इसका मतलब ये जो खूबसूरत नज़ारा आर्नल्ड जो देख रहे थे वो किसी कमरे में से देख रहे थे और उस कमरे में इनके साथ कोई और भी था, उस रूम में कोई और भी है जिसे वो बुला रहे हैं कि कम टू the window, यानी खिड़की के पास आओ। Sweet is the night air, और देखो कि ये जो नाइट एयर है कितनी स्वीट है, मतलब कितना सुहाना मौसम है। Only from the long line of spray, और केवल क्या, from the long line of spray. दोस्तों अगर आप रात के समय में समुद्र को थोड़ी दूरी से देखेंगे तो जहाँ समुद्र की लहरें आकर किनारे से टकराती हैं तो वो फोम या स्प्रे बनाती हैं जो कि वाइट कलर का होता है। तो इस तरह एक बहुत लंबी वाइट कलर की लाइन सी दिखाई देती है। तो वो यही कह रहे हैं कि विंडो पर आओ और देखो क्या कि ये जो लॉन्ग लाइन ऑफ स्प्रे है, where the sea meets the moon blanched land, जहाँ पर समुद्र किससे मिल रहा है, मून ब्लांच्ड लैंड, यानी कि वो ज़मीन जो चंद्रमा की रोशनी में वाइट हो गई है, सफ़ेद हो गई है, वहाँ पर क्या बन रहा है, वहाँ पर लाइन ऑफ स्प्रे बन रही है, उसे देखो। लिसन और सुनो, क्या सुनो, you hear the grating roar. तुम्हें जो है रोर का मतलब होता है गर्जना या दहाड़, तो तुम्हें एक ग्रेटिंग रोर, ग्रेटिंग मतलब घिसने की आवाज़, तो तुम्हें एक ग्रेटिंग रोर सुनाई देगी ऑफ पेबल्स, पेबल्स माने कंकड़, तो तुम्हें एक ग्रेटिंग रोर पेबल्स की सुनाई देगी, which waves draw back and fling, जिनको लहरें अपने साथ वापस ले जाती हैं समुद्र में, और फ्लिंग, फ्लिंग का मतलब होता है फेंक देना, तो जिन्हें लहरें अपने साथ वापस ले जाती हैं जिन कंकड़ों को और वापस फेंक देती हैं, कहाँ फेंकती हैं, एट their return, जब वो वापस फिर से किनारे पर आती हैं, अप the high strand, यानी समुद्र की गहराइयों में कंकड़ों को लेकर जाती हैं और वापस जब वो किनारे पर आती हैं तो फिर से वो किनारे पर फेंक देती हैं उन पत्थरों को, और उन्हीं की ये ग्रेटिंग रोर है जिसको तुम सुनो। बिगिन एंड सीज, ये शुरू होती है और रुक जाती है, एंड then again begin, और दोबारा फिर से शुरू हो जाती है। तो इस तरह से ये एक रिदम सा बन जाता है कि लहर है वो पत्थरों को फेंक रही है, फिर रुक जाती है, आवाज़ रुक जाती है और दोबारा फिर से शुरू हो जाती है। विद ट्रेमुलस कैडेंस, ट्रेमुलस का मतलब होता है कंपन या कांपना, कैडेंस का मतलब होता है रिदम। तो इस तरह से ये जो बार-बार पत्थर आते हैं, कंकड़ आते हैं, वो बार-बार टकराते हैं, उनसे एक आवाज़ होती है और एक ये रिदम सा बन जाता है। And bring the eternal note of sadness in, और इसमें एक एटर्नल, एटर्नल का मतलब होता है शाश्वत, यानी ऐसी चीज़ जो कभी खत्म ना हो, हमेशा बनी रहे। तो इस तरह की ये जो आवाज़ आ रही है उसमें एक एटर्नल नोट ऑफ सैडनेस आ गई है, उससे एक एटर्नल नोट ऑफ सैडनेस हो रही है। तो देखिए इतना खूबसूरत नज़ारा इन्होंने बताया और उसके बाद उसमें जो आवाज़ है उससे इनको क्या आ रहा है, उससे में इनको सैडनेस की एक अनुभूति हो रही है, आभास हो रहा है। तो आइए देखते हैं आगे।
Sophocles long ago heard it on the Aegean. देखिए सोफोक्लीज ग्रीस के एंशियंट ग्रीक ड्रामेटिस्ट थे और आज से लगभग ढाई हज़ार साल पहले, और ये एक ऐसे ड्रामाज ये लिखते थे जिनकी सैड एंडिंग होती थी, जो बड़े दुखद होते थे। शेक्सपियर जैसे हैं उसी तरह ये भी थे, और लेकिन ये उनसे बहुत पुराने थे, करीब ढाई हज़ार साल पुराने थे। तो क्या कह रहे हैं ये? Sophocles long ago heard it on the Aegean and it brought into his mind the turbid ebb and flow of human misery. तो ईजियन वो समुद्र है जो ग्रीस का समुद्र है, जैसे इंडिया के समुद्र को इंडियन ओशन बोला जाता है, तो उसी तरह ग्रीस के पास का जो समुद्र है वो ईजियन सी है, और सोफोक्लीज ने उस समुद्र में ही ये आवाज़ सुनी थी। And it brought into his mind, और इसने उनके दिमाग में क्या लाया था? The turbid ebb and flow, यानी कि उनके मन में लाया था ह्यूमन मिजरी। मिजरी मतलब होता है दुख, कष्ट। तो जो ह्यूमन मिजरी है उसका आभास उनके मन में आया था, यानी जिस तरह हम दुखी हो रहे हैं, हमें इसमें सैडनेस दिखाई दे रही है, उसी तरह एब एंड फ्लो का मतलब होता है राइज एंड फॉल, और टर्बिड मतलब होता है ट्रबल्ड भी होता है, और जो पानी बार बार थोड़ा धुंधला सा हो जाता है, थोड़ा गंदा सा हो जाता है, तो उसी को बोलते हैं टर्बिड एब एंड फ्लो। तो वो जो समुद्र का टर्बिड एब एंड फ्लो देखकर उन्हें मनुष्य की, ह्यूमंस की मिजरी का एब एंड फ्लो का उसमें आभास हुआ था। We find also in the sound a thought, और इस आवाज़ में हमें भी जो है एक थॉट मिल रही है, hearing it by this distant northern sea. तो देखिए अब ये यहाँ पर राइटर अपने और सोफोक्लीज के बीच में एक कनेक्शन दिखा रहे हैं कि आज से हज़ारों साल पहले ईजियन सी में सोफोक्लीज ने भी इसी आवाज़ को सुना था और उन्हें भी ह्यूमन मिजरी के बारे में एहसास हुआ था इससे, और इतने सालों बाद आज हम भी एक डिस्टेंट नॉर्दर्न सी में इसी आवाज़ को सुन रहे हैं। हम ईजियन सी में नहीं सुन रहे, ईजियन सी से नॉर्थ साइड में काफ़ी दूर इंग्लिश चैनल है, हम वहाँ के समुद्र में इस आवाज़ को सुन रहे हैं, लेकिन हमें क्या सुनाई दे रहा है? हमें भी वही साउंड, वही थॉट सुनाई दे रहा है, यानी हमें भी ह्यूमन मिजरी का एहसास हो रहा है इस साउंड के साथ। The sea of faith, अब देखिए यहाँ थोड़ा सा सब्जेक्ट चेंज हो रहा है, ये तुलना कर रहे हैं जो इनके चारों ओर जो समुद्र है इनके सामने, उसकी तुलना कर रहे हैं सी ऑफ फेथ से, यानी आस्था का जो समुद्र है उससे। तो the sea of faith was once too at the full and round earth shore, यानी कि एक समय ऐसा भी था पहले जब जो सी ऑफ फेथ है वो क्या था, वो टू बहुत ही फुल था, यानी कि बहुत उफान पर था और उसने पूरी धरती को राउंड अर्थ शोर, सारी धरती को घेरा हुआ था। इसका मतलब ये है कि पहले के जो लोग थे वो किसी न किसी चीज़ में फेथ रखते थे, यानी हर इंसान में फेथ थी, विश्वास था और इसने सारी धरती को घेरा हुआ था। किस तरह? देखिए अब यहाँ ने उन्होंने उस समुद्र की तुलना जो धरती को घेरा हुआ था उससे करी है किसकी? एक गर्डल से। गर्डल एक कर, एक किस्म का आभूषण होता है जो लड़कियाँ अपनी कमर में पहनती हैं। ये मेटल का होता है, बेल्ट जैसा आप समझ सकते हैं अगर कभी नहीं देखा हो तो। जिस तरह से कमर को गर्डल गर्डल घेरा रहता है, उसी तरह से सारी दुनिया को किसने घेरा था? सी ऑफ फेथ ने घेरा हुआ था। यानी उस जमाने के सारे लोग फेथ रखते थे, किसी चीज़ में विश्वास रखते थे और कहने का मतलब है कि दुनिया में अच्छाई थी। But now I only hear its melancholy, लेकिन अब मुझे क्या सुनाई देता है? मेलंकली का मतलब होता है शोक या उदासी। तो आस्था का जो समुद्र था, सी ऑफ फेथ जो था, जिसने सारी दुनिया को कभी घेरा हुआ था, लेकिन अब मुझे केवल उसकी उदासी सुनाई देती है। Long withdrawing roar retreating, retreating मतलब होता है कि गोइंग बैक, और जो उसकी रोर है यानी कि जो लहरें हैं वो तो बहुत पहले ही वापस लौट गई हैं। To the breath of the night wind, जिस तरह से ये रात की हवा चल रही है उसी तरह से ये लहरें भी बहुत पहले वापस लौट गई थीं। Down the vast ages drear and naked shingles of the world, और ये लहरें तो वापस लौट गई हैं, लेकिन अब यहाँ पर क्या बचा है? इस दुनिया में हमें क्या दिख रहे हैं? हमें शिंगल्स दिख रहे हैं। शिंगल्स मतलब भी पेबल्स होता है। तो लहर तो वापस लौट गई और अब केवल जो बचा है वो केवल किनारे पे पड़े कंकड़ पत्थर ही हैं, वही बचे हैं। देखिए यहाँ पर एक तरह से जो उस ज़माने का जो रिलीजन का जो सिस्टम है, जो स्ट्रक्चर है, उसके बारे में बात कही गई है कि जो फेथ थी वो तो वापस लौट गई, लेकिन अभी वो कंकड़ पत्थर ही पड़े हुए हैं, यानी दिखावा, ढोंग, यही सब बचा हुआ है और फेथ की जो लहर थी वो तो वापस जा चुकी है, अब उसकी केवल मेलंकली यानी केवल उसकी उदासी ही सुनाई देती है। Ah love, let us be true to one another. इसका मतलब उनके रूम में जो भी उनके कोई साथ था उसको वो कह रहे हैं कि आह लव, यानी कि वो उनकी कोई गर्लफ्रेंड होंगी, वाइफ होंगी, और उन्हें वो कह रहे हैं कि let us be true to one another, यानी हमें एक दूसरे के प्रति सच्चा होना चाहिए। For the world which seems to lie before us like a land of dreams, यानी एक ऐसी दुनिया में जो हमारे सामने किसकी तरह है, लैंड ऑफ ड्रीम्स की तरह है, वहाँ पर हमें एक दूसरे के प्रति सच्चा होना चाहिए, एक दूसरे के लिए ट्रू होना चाहिए, वफादार होना चाहिए, एक दूसरे पर विश्वास रखना चाहिए, क्योंकि ये दुनिया जो हमारे सामने है ये एक लैंड ऑफ ड्रीम्स की तरह है। So various, so beautiful, so new, जिसमें बहुत सारी विविधताएँ हैं, बहुत वेराइटीज़ हैं, बहुत खूबसूरत है, बहुत नई है।
हैथ, हैथ का मतलब होता है हैड, जो ट्रेडिशनल इंग्लिश है उसमें हैड को हैथ कहते हैं। तो hath really neither joy nor love nor light. तो ये दुनिया जो हमारे सामने एक सपनों की दुनिया की तरह है जो बहुत वेरियस, ब्यूटीफुल और न्यू दिखाई देती है, जबकि वास्तव में इसमें ना तो जॉय है, ना लव है और ना ही लाइट है, यानी ना कोई खुशी है, ना प्रेम है और ना ही रोशनी है। नॉर सर्टिट्यूड, ना तो विश्वास है किसी पर, सर्टिट्यूड का मतलब होता है विश्वास। नॉर पीस, ना ही पीस है, नॉर हेल्प फॉर पेन, और इस दर्द से किसी भी किस्म की कोई राहत नहीं है, इससे किसी भी तरह बचा नहीं जा सकता। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें एक दूसरे के प्रति ट्रू होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए। And we are here as on a darkling plain, और हम यहाँ कहाँ हैं, हम इस दुनिया में एक अंधेरी दुनिया में हैं। स्वेप्ट विद कंफ्यूज्ड अलार्म्स, जो कि जिसमें कंफ्यूज्ड अलार्म है ऑफ स्ट्रगल एंड फ्लाइट, यानी संघर्ष के, और फ्लाइट का मतलब भगदड़ और पैनिक होता है। तो इस दुनिया, हम एक ऐसी दुनिया में हैं, एक ऐसी अंधेरी दुनिया में हैं जहाँ पर स्ट्रगल और पैनिक के अलार्म से बज रहे हैं, यानी कि पूरी दुनिया अस्त व्यस्त सी है। Where ignorant armies clash by night, जहाँ पर जो अनजान आर्मीज हैं यानी सेना है, यहाँ इग्नोरेंट का क्या मतलब होता है, इग्नोरेंट मतलब अनजान व्यक्ति जिसको ज़्यादा कुछ पता ना हो। तो जो इग्नोरेंट आर्मीज हैं वो क्या कर रही हैं, वो क्लैश बाय नाइट, वो अंधेरे में एक दूसरे से टकरा रही हैं, यानी उन्हें पता ये भी नहीं पता है कि वो किस लिए लड़ रही हैं, बस केवल लड़े जा रही हैं। तो हम एक ऐसी दुनिया में हैं जहाँ पर अनजान सेनाएं एक दूसरे से लड़ रही हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये पोएम आपको पसंद आई होगी और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो आप अभी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.